सॉरी भाई लोग, ये मुझसे गलती हो गया, चीजें ऐसी होंगी पता नहीं था। Jigarthanda double X movie theatre में रिलीज हुआ था 10 नवंबर को, जो कि तब मैं नहीं गया इसे देखने। फिर जब ये एक महीने बाद ओटीटी पे रिलीज हुआ तो मेरे जैसे कई लोग तब इसका लुत्फ उठा पाए। माशाअल्लाह दिल से बोल रहा हूँ, चीज बढ़िया बना था। पछतावा तो अब हो रहा है कि इसका थिएटर एक्सपीरियंस मैंने मिस कर दिया। खैर ये सब बोल के अब कुछ फायदा नहीं, जो हो गया वो हो गया, बट इसको लेकर बात तो जरूर करना पड़ेगा। तो आज मैं इस मूवी की कुछ स्पेशलिटी को लेकर बात करूंगा, जो देखने के बाद, सुनने के बाद, समझने के बाद तुम ये जरूर से कहोगे कि हाँ भाई, सिनेमा सिनेमा का एक्सपीरियंस ऐसी होनी चाहिए। बट इस टॉपिक पे आगे बढ़ने से पहले मूवी की स्टोरी को हल्के में समझा देता हूँ। लगभग तीन घंटे की मूवी है तो कहानी बहुत बड़ी होगी, लेकिन जितना हो सके सिंपल में बताऊंगा। अब ये कहानी है एक गैंगस्टर एंड एक डायरेक्टर की, अलियास सीजर एंड रे दास की, जो एक मूवी बनाने के लिए साथ आते हैं। प्लान ऐसा होता है कि अलियास सीजर के लाइफ के ऊपर एक बायोपिक बनाया जाएगा, उसको पैन इंडिया रिलीज किया जाएगा एंड ऑस्कर के लिए भी भेजा जाएगा। लेकिन डायरेक्टर का मोटिव असलियत में कुछ और ही था। ये आए थे अलियास सीजर को असैसिनेट करने, लेकिन धीरे धीरे कहानी में ट्विस्ट एंड टर्न आता है एंड चीजें बहुत ही ग्राउंडेड हो जाती है। डायरेक्टर का मोटिव बदल जाता है एंड ये लड़ाई बन जाती है अपने अधिकार की, जिसमें मेन विलन बन जाते हैं वहां के प्रशासन एंड गवर्नमेंट। तो उनसे बदला लेने के लिए ये दोनों असलियत में एक मूवी बनाते हैं एंड उसको रिलीज भी करते हैं, जिससे सिस्टम में थोड़ा बदलाव तो आता है, लेकिन कहानी यही खत्म नहीं होता, ये और एक्सटेंड होता है। इसलिए मूवी के एंड में तुम्हें नेक्स्ट पार्ट का हिंट भी दिया जाता है। अब आते हैं अपने मेन टॉपिक पे। इस मूवी की स्पेशलिटी इसके कहानी में बसी है। स्टोरी इतनी बड़ी होने के बावजूद जो स्ट्रॉन्ग पकड़ बना के रखती है अपने ऊपर, ये कहीं से भी तुम्हें बोर नहीं करता। एक टोटली एंगेजिंग प्लॉट लाइन तुम्हें प्रोवाइड करता है। कई पीक मोमेंट के साथ ये तुम्हें बीच बीच में सरप्राइज भी करता है। जैसे कि एक सीन आता है मूवी के अंदर जब हाथियों का झुंड आके अलियास को आशीर्वाद करते हैं। ये सीन इतना इमोशनल था कि बाय गॉड मेरे आंखें भी नम हो गए। बट बैकग्राउंड म्यूजिक के लिए ये सीन और भी पावरफुल लगता है। मूवी के अंदर जो ड्रामेटिक एनवायरनमेंट का यूज हुआ है, परफेक्ट सिनेमाटोग्राफी के लिए ये निखर के आते हैं। मूवी का मेन प्लॉट था नेचर। हीरो की कहानी तो इसके साथ जुड़ने के लिए बनी थी। जैसे कि मूवी के स्टार्टिंग में अलियास सीजर को एक विलन के तौर पर प्रेजेंट किया गया, लेकिन धीरे धीरे वहां से एक एंटी हीरो एंड लास्ट तक एक हीरो का ट्रांसफॉर्मेशन तुम्हें मंत्रमुग्ध कर देगा। उसका सेल्फ रियलाइजेशन उसके कैरेक्टर को जिस तरीके से बदलता है, जैसे अपने लोगों के बारे में सोचना, उनका सहारा बनना, एक गैंगस्टर से एक मसीहा बन जाना, ये डायरेक्टर के मोटिव तक को बदल देता है। जहां डायरेक्टर पहले एक डरपोक इंसान था, खून देखकर उनको मिर्गी के दौरे पड़ते थे, अलियास के लिए इनका चरित्र भी चेंज हो गया। लास्ट तक ये भी एक मसीहा बन गए। यहाँ पर जितने भी कैरेक्टर्स थे ना, इनसे एक अलग माहौल बनता है। हर एक इंसान जो कबीले में बसा था, उन लोगों को देखकर इतना ग्राउंडेड फील होता है कि तुम उनसे जुड़ जाओगे। एक भी जगह पर ऐसा नहीं लगेगा कि ये लोग खाली एक्टिंग कर रहे हैं, बल्कि लगेगा कि ये लोग जीते हैं उस जगह पर। मूवी के अंदर एक अच्छा खासा ट्विस्ट तुमको देखने मिलेगा, जो इसके एंडिंग के लिए जरूरी था, नहीं तो कहानी कुछ और ही होती। इसका क्लाइमैक्स सीन भाई चुम्मा, दिल छू लिया इसने, कतई मजा आ गया। ये कहानी हमें नेचर की इंपॉर्टेंस के बारे में समझाती है, हमें ये सिखाती है कि इंसानियत का मतलब क्या होना चाहिए, जंगल के लिए हाथियों का महत्व क्या होता है, एक इंसान कभी गैंगस्टर या क्रिमिनल पैदा नहीं होता, उसे हालात बनाते हैं। ऑल ओवर तुम्हें एक अच्छा खासा सिनेमैटिक एक्सपीरियंस मिलेगा, इसका फील अच्छा है। इस मूवी को तुम फैमिली के साथ भी देख सकते हो। ऐसी movies हमारे पेरेंट्स को भी पसंद आएंगी। मूवी का आखिर में तुम्हारे चेहरे पे एक स्माइल जरूर से होगा। इन सब चीजों के लिए मैं ये बोल ही सकता हूँ कि ये मूवी 2023 की बेस्ट मूवी है। बट तुमने अगर देखा है इसको तो जरूर से बताना तुम्हारा एक्सपीरियंस कैसा था। वीडियो पसंद आए तो लाइक करते हुए जाना। एम करते हैं पांच लाइक का, बस पांच लाइक कर देना। बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय।